स्टेट लेवल पे क्या होता है? एक गाँव से दूसरे गाँव में, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में। तो सर दोनों में डिफरेंस क्या हुआ? लोकल लेवल और स्टेट लेवल में। लोकल लेवल में उस गुड्स को रखा जाता है जो कि बहुत जल्दी खराब हो जाता है, बहुत जल्दी। जैसे हो गया मिल्क, मिल्क के बाद आपका हो गया ऐसा कोई आइटम फ्रूट्स जो बहुत जल्दी खराब हो जाता है। है तो वही कि एक गाँव से दूसरे गाँव में, डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन लोकल लेवल पे सामान वो रहेगा, वेजिटेबल, फ्रूट्स, ये सारा। हम बात करें अगर नेशनल स्टेट लेवल का, तो स्टेट लेवल में वो सामान होता है जो कि जल्दी खराब नहीं होता। जैसे कि आपका मान के चलो आपका हो गया आ, फ्लोर हो गया, गेहूँ हो गया, या फिर आपका जो खाने पीने का सामान है आपका एफएमसीजी में जो आता है, आपका ऑयल हो गया, ये सब थोड़ा टाइम लगता है खराब होने में, ठीक है। तो ये आएगा हमारा किसके अंदर, स्टेट लेवल में। फर्क दोनों में क्या है, स्टेट लेवल और लोकल लेवल में है एक ही। दिल्ली के अंदर ही मैं मान लो दिल्ली से मैं सीपी में माल बेच रहा हूँ, लेकिन मैं मिल्क का सप्लाई कर रहा हूँ, तो इसे बोलेंगे भाई आपका लोकल है ये। लेकिन अगर वही सीपी में जाके मैं मान लो मैं आटे का सप्लाई करता हूँ या चावल के सप्लाई करता हूँ, राइस का, तो ये स्टेट लेवल का होगा, स्टेट के अंदर ही है। नेशनल लेवल में क्या होगा, मैं दिल्ली से पंजाब चले जाऊँगा, दिल्ली से मैं हरियाणा चले जाऊँगा, यानी स्टेट चेंज हो जाएगा। इसको क्या बोलते हैं, नेशनल लेवल। इसमें नॉर्मली वो सामान होता है जो कि एक डेढ़ साल दो साल चलता है। जैसे कि आप बोल सकते हो कि मशीनरी, क्लॉथ, फर्नीचर, ये सारी चीजें इसके अंदर कवर अप रहेगा। तो हमारे रिटेल बिजनेस internal trade को दो बेसिस करें हमने, एक तो रिलेशनशिप में कितने थे बताओ, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में सीधा ग्राहक के पास माल गया, इनडायरेक्ट में तीन है, होलसेलर, रिटेलर, एजेंट। होलसेलर के अंदर माल खरीदोगे तो होलसेलर हो गया, रिटेलर से यानी लास्ट चेन पे माल खरीदोगे तो रिटेलर, और अगर एजेंट बेच रहा है तो ये। एग्जाम्पल अगर मैं दूँ तो डायरेक्ट बिजनेस का अगर एग्जाम्पल मैं दूँ तो कई जगह दुकान पे लिखा होगा फैक्ट्री आउटलेट, फैक्ट्री रेट पे सामान यहाँ पे दिया जाता है। तो कुछ दुकानदार ऐसे होते हैं जो कि आपका उनका इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं है तो सामान को सस्ता बेचे तो शायद चल पड़े, तो वो डायरेक्ट फैक्ट्री वाले सीधा किसको बेचने लग जाते हैं, कस्टमर को, ठीक है। इनडायरेक्ट में अगर मैं होलसेलर की बात करूँ तो होलसेलर के तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। आप यहाँ से माल नहीं लेते, आप यहाँ पास में श्रीनगर से ले आते हो रजिस्टर वगैरह, या फिर आपने देखा होगा कि आप पेन वगैरह अगर जब आपका जैसे कि आपने पास किया तो आपको बल्क में चाहिए होता है रजिस्टर, पेन, पेंसिल, तो आप ऐसे चले जाते हो, चावड़ी बाजार चले जाओगे या श्रीनगर चले जाओगे, वहाँ से ले आओगे, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ रिटेलर, रिटेलर की बात करूँ तो रिटेलर वो है एक बार तो ले आए और फर्स्ट टर्म भी आ गया, एक एक रजिस्टर चाहिए, एक एक पेन चाहिए, तो आप कहाँ यूज करते हो जाके, रिटेलर। तो जो दुकानदार होता है वो पहले होलसेलर से खरीद के लाता है, होलसेलर कहाँ से खरीदता होगा, मैन्युफैक्चरर से, तो ये चेन चलता है। और नॉर्मली यहाँ से जब खरीदोगे ना आप रिटेलर से तो महँगा मिलेगा, यहाँ से खरीदोगे तो थोड़ा सस्ता, और प्रोड्यूसर से खरीदोगे जाके तो और भी सस्ता मिलेगा, ठीक है। एजेंट, एजेंट के अंदर मैंने एमवे और ओरिफ्लेम आपके बुक में भी लिखा होगा कहीं ना कहीं कुछ ना एग्जाम्पल पढ़ोगे तो पता चल जाएगा। एमवे, ओरिफ्लेम ये सब क्या है, एजेंट अपने अपॉइंट करते हैं और वो सामान को क्या करते हैं यहाँ पे बेचते हैं। और लेवल की बात करें तो तीन लेवल है, local, state, national. Local level में पेरिफेरल गुड होता है हमारा, जो कि बहुत जल्दी फास्ट मूविंग जो खराब हो सकता है, फ्रूट्स, वेजिटेबल, मिल्क, ये सब चीजें। स्टेट लेवल में हमारा होता क्या है, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट, लेकिन थोड़ा टाइम लेता है। जैसे आपका हो गया एफएमसीजी जिसको हम बोलते हैं, जैसे कि मान लो आपका पैक्ड आइटम हो गया कोई भी, जैसे हो गया आपका <coughs> फॉर एग्जांपल राइस हो गया, आपका फ्लोर हो गया, या फिर आपका ऑयल हो गया, ये सारा किस में आ जाएगा, स्टेट में। इसके बाद आगे बात करें नेशनल, एक राज्य से दूसरे राज्य में। क्वांटिटी बेस पे होलसेलर और रिटेलर। तो देखो अगर आपको ये पॉइंट समझ में आता है तो ये क्वांटिटी बेस वाला भी बहुत ही आसान है, समझ में आ जाएगा, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। अब मैं क्वांटिटी बेस की मैं बात करूँ तो क्वांटिटी बेस पे होलसेलर से ज्यादा सामान होगा या कम होगा? ये क्वांटिटी बेस पे अगर मैं internal trade बोलूं तो होलसेलर से हमें ज्यादा सामान खरीदना पड़ता है और रिटेलर से हमें कम क्वांटिटी में सामान खरीद, अगर जो बहुत बल्क में कहीं पे जाओगे तो वो सामान बोलता है भाई हम एक आइटम नहीं देते, कम से कम दस पीस तो आपको खरीदना ही खरीदना है। तो आप क्या बोलोगे, अरे ये तो होलसेलर है। कौन से वाला बेसिस अप्लाई कर रहा है इंटरनल में, होलसेलर ट्रेड का। किस बेसिस पे, क्वांटिटी बेसिस पे। कोई बोलता है कि आपका चलो मैं आपको एक पीस भी दे दूँगा आपको, तो वो क्या है हमारा रिटेलर है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखो तो ये वाला पॉइंट ना इस इनडायरेक्ट में भी कवर है, है कि नहीं। तो थर्ड पॉइंट बस क्वांटिटी बेस पे हो गया, क्वांटिटी हमारा क्या होगा, ज्यादा खरीदना होगा। तो इसके अंदर आपके बुक में कुछ मेंशन है पॉइंट्स, मैं एक बार इसको बस हेडिंग हेडिंग समझा के क्लियर कर दूँ।